आपके स्वेम पाग घर में बहुत अच्छी होशे बहुत ही अच्छी है उसका नाम है दूदी बोपड़ा यह जो दूदी बोपड़ा है यह अद्बुत है इसकी भाजी आप खाते हैं रोज बहुत अच्छा है तरकारी खाते हैं बहुत अच्छा है लेकिन अगर इसका रस पिए दूदी बोप्ड़े का तो आपके शरीर की 15 बीमारियों को अकेला दूदी बोप्ड़े का रस्ठीक कर देदा सबसे खरार बीमारी जिसको हिर्दय घाथ हर कटेक कार्ड ये करस्ट इनको भी हुए या हुआ है या होने की शक्तिता है उन सबकी सबसे अच्छी आउशद है दूदी बोप्ड़े का रस्ठीक क्या गरना है दूदी बोप्ड़े को काटना छोटा छोटा पीस फिर चक्नी ब जिस्टोड़ा के रस भडीस घाथ के रस ने कल से कख अब यह जो दूदी बोप्ड़े का रस में थो जोड़ा कोतुमीर का रस थे भी स्टोड़े को लिएगा पिरस于 आदा चम्मछ पोदीने का रस्मीर हुए अजोटीसिर्र में ㄏक बोप्ड़े का रस थच्छ में लगा सकते हैं आदा चन्मच और यह सम्निलाके जो रस तयार हुआ इसको सुबह सुबह पी नहीं तो इससे क्या-क्या ठीप होने वाला है नहीं तो पर्सों आपको हर्करटेक आजाएगा आप दॉक्तर को नमस्ते करके धरा जाएगे और उसी दिन से दूदी वोपड़े का रस्कीना शुरू कर दीजिए तीन दिन भी अगर प्ती लिया तो मेरी गारेंटी है कि अगले 30 साल हर्करटेक नहीं आए कभी भी नहीं है तो हिरदय घाट की सभी बीमारियों में सबसे अच्छी होता है तो निवोपड़े करेंज तरह से बोलेगा एक तीसरी वाली 70 परसेंट ब्लॉक हो गई तो भी डॉक्तर को नमस्ते करके घर आज़े वो तो बोलेगा अभी ऑपरेशन करा लो नहीं तो कभी भी मर जाओगे तो डॉक्तर को कहना है कि जीना मरना सभीश्वर के हाथ में है आपको नमस्ते आपमें हमको सुझा जाओ दिया धिन्यवाद घर आके दूदी वोप्रे का रस चालू कर दो दुबारा उस डॉक्तर के पास जाने की घरेजी नहीं कोड़ेशा तो उसका सब ताकत खतम हो गया नमग नहीं मिला जी नहीं मिला तो कोतमीर का चलेगा कोतमीर का भी नहीं मिला तो तुनसी का रस्तो कभी भी मिलेगा उतना तो डाली दीजे आल का रस्तो कभी भी मिलेगा उतना तो डाली दीजे चलेगा पत्ते डाल दीजे निकसर में जब पीस रहे तो पत्ते सीधे डाल द तो भी चलेगा है कि समझ में आया दूद्री वोप्रा बहुत अद्बुत है मेरी आपको सबको एक छोटी सी सूचना है कि हिर्दय रोग का कोई भी मरीच कोई भी पेशन्ट डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने बोला कि ऑपरेशन कराओ कभी मत कराओ क्योंकि मैं आपक कि वही रहने वाली है ऑपरेशन होने के बाद यही है कि दो डाही लाक रुपए डॉक्टर आपसे ले लेगा गारंटी कुछ नहीं देगा वो कहेगा अगले दून भी हर्कटेक आ सकता है तो क्या साइधा ऑपरेशन कराने से और मैं आपको बताओं गिर्दय घात का ऑपर करने वाले सब डॉक्टर अपना ऑपरेशन कभी नहीं कराते वो खुद दूदी बोपड़े का रस्की कभी नहीं कराते क्योंकि उनको महिती है ऑपरेशन के बाद भी ठीक कुछ नहीं होता कि ऐसे मेरे पास बहुत पेशाइंट है जिनोंने ऑपरेशन कराया एंजियो प्ल इसलिए ऑपरेशन कराने की दिलकुल कोशुश मत करिये क्या होता है वो मैं समझाता हूँ डॉक्टर करता क्या है हिर्दय को रट देने वाली जो वाहिकाएं हैं जिनको आर्ख्रीस कहते हैं अम लोग अंगरेजी में उनमें एक स्प्रिंग डालता है और वो इस्प्रिंग जब आपको हिर्दय गात के ऑपरेशन में इसको डाल रेता है तो तीन लाख रुपए ले लेता है तीन रुपए की चीज़े पर आपसे डाई तीन लाख ले लेता है और बोलेगा गारेंटी कुछ नहीं है कल फिर अटेक आ सकता तो फाइदा क्या उसको दिल मनेगा इसलि निदैंड Kathryn प्रकार के तो मैंने निदे एक तो गोलो ता और एक लंबा वाला है ये सबसे अच्छा है तो लंबा वाला झो भूपड़ा है उसका अरश्व सबसे अच्छा व crescle बाला जो है इसको ज़्यादा अच्छा नहीं माने है अगर बीच कम होगा तो सबसे अच्छा होगा और कडू है तो उसको प्रयोग कम करिए कडू होता है जब पक जाता है पका हुआ दूदी भोपड़े का रस ज़्यादा अच्छा नहीं माने है कच्छा हो एक तर तो उसकी पहचान कैस से कर्मा एक दूदी भूबरा हाथ में लीजिए उसमें नाखुन लगेंगे तो आसानी से नाखुन अगर घुज गया तो बहुत अच्छा है और नाखुन घुज नहीं रहा है तो बिल्गुल बेपर है अगर अगे चले जिए निरोगी मानुस इसका रस पी सकते हैं बहुत अच्छे से पी सकते हैं अगर निरोगी मानुस इसको पीएंगे तो क्या होगा शरीर के अंदर जितनी भी टॉक्सिक वेस्ट, टॉक्सिक वेस्ट को क्या कहना चाहिए, विजातिय द्रव, या विजातिय तत्तु, जो शरीर के अंदर भुसे हुए है, जिसको जहर कहा जाता है, दूधी भोपड़े का रस, इस पूरे जहर को पेशाग के रास्ते निखाल दे, ये शरीर की ऐसी सफाई करता है, जैसे ओई नहीं कर सकता है, बहुत अच्छी सफाई करता है, रक्त की सफाई करता है, जोइंट्स जितने भी हिर्दय के आसपास के वहां सफाई करता है, शरीर के जितने भी जोइंट्स हैं वहां सफाई करता है, बहुत अच्छा सफाई करता है, जैसे किसी गाड़ी को पानी डालके सो नमिय तो अच्छा है और अगर मकूरी है तो थोड़ा पानी दाल दीज्यु जाहिँ आदीज्टा युज्ड़ा पानी अछाय थोड़ा हम वह तो फीस को सब्सक्राइब मोलेकरन जाएं बार बार आएज में हर महिने में थीस दिन होते हैं थीज दिन रोज सुबह गिलास भी सकते हैं अगर आप स्वस्थ हैं तो 200 मिली लीटर का गिलास इतना काफी है और भी विम्मारी वालों वो 300 मिली लिए जाए जाए साल बर ले सकते हैं कोई हरकत नहीं कोई सक्लीफ नहीं